How are you all? I hope you all are fine. Hello, it's Pratishtha and I welcome you all again to my channel. तो आज हम पढ़ेंगे Honeysuckle बुक का Chapter 2. Chapter का नाम है How the Dog Found Himself a New Master. Fine. तो इस Chapter में हम क्या पढ़ने वाले हैं? We will study about the evolution of dogs, that is dogs and wolves belong to the same family. दोनों एक ही फैमिली को बिलोंग करते हैं। In fact dogs have evolved from the wolves, ठीक है। और जैसे वुल्फ होता है, वुल्फ भेड़िया होता है, ठीक है, और डॉग भी उसी फैमिली को बिलोंग करते हैं। जैसे ये दो तीन एनिमल्स होते हैं, लाइक एक तो वुल्फ होता है, वुल्फ, फॉक्स एंड जैकल, ठीक है। ये एक जैसे से ये एनिमल्स होते हैं। डॉग भी इसी फैमिली में आता है। ये सब एक ही फैमिली को बिलोंग करते हैं। जो वुल्फ होता है इसको हम भेड़िया बोलते हैं, फॉक्स को हम लोमड़ी बोलते हैं और जैकल को हम सियार बोलते हैं। डॉग यू ऑल नो, ठीक है। तो हम ये पढ़ेंगे लाइक पुराने टाइम पे जो डॉग्स और वुल्फ थे दोनों ही फॉरेस्ट ड्वेलर्स थे, है ना, और ये खुद अपने ही मास्टर्स थे, ठीक है। In this chapter we will also study how dog was tamed by anim-, by man and how it changed into a tamed animal. Okay, so let's get started. So the chapter begins like this. The name of the chapter is How the Dog Found Himself a New Master. अब इसको हम पढ़ते हैं। Dogs were once their own master and lived the way wolves do. अब live the way wolves do मतलब जैसे wolves रहते हैं एकदम फ्री, उसी की तरीके से पहले भी, पहले डॉग्स भी वैसे ही फॉरेस्ट में रहा करते थे और ये अपने ही मास्टर्स थे। दैट मीन्स इनके खुद के कोई मास्टर्स नहीं थे, ये खुद अपने ही मास्टर थे। ये बहुत बोल्ड थे, बहुत, अ, फ्री, फ्री, अ, फ्री रहते थे ये एनिमल्स। जैसे वाइल्ड एनिमल्स रहते थे, आज तो डॉग क्या है, पेट एनिमल है, टेम्ड है बाय मैन, तो वह पहले ऐसा नहीं था, ठीक है, ये पुराने टाइम की बात है। In freedom until a dog was born who was ill pleased with his way of life, ठीक है। तो तब तक ये तब तक ही मास्टर थे जब तक एक डॉग ऐसा पैदा हुआ जो, अ, अपने प-, जो सिचुएशन थी, उसकी जो वे ऑफ लाइफ थी, उससे वो कहीं से भी खुश नहीं था। इल प्लीज्ड मतलब नॉट हैप्पी, ठीक है, old fashion way of saying है जिसका मतलब होता है ना खुश होना, ठीक है, वो खुश नहीं था, ठीक है। और वो क्यों खुश नहीं था? He was sick and tired of wandering about by himself. तो वो अकेला अकेला घूमते घूमते वो परेशान हो गया था। अब सिक एंड टायर्ड ये एक फ्रेज होता है जिसका मतलब होता है बोर्ड, ठीक है, सिक एंड टायर्ड ये एक फ्रेज है जिसका मतलब होता है बोर हो जाना, है ना। वो परेशान हो गया था, वो बहुत बोर हो गया था, अकेला अकेला घूमता हुआ, ठीक है। Looking for food and being frightened of those who were stronger than he. तो वो किस काम से बोर हो गया था? खुद ही अपना खाना ढूंढना और जो उससे जो स्ट्रॉन्ग एनिमल्स थे उनसे डर के रहना। फ्राइटेंड मीन डरा हुआ, उनसे डर के रहने में वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था और बहुत बोर हो गया, सिक एंड टायर्ड हो गया था, ठीक है। He thought it over and decided that the best thing for him to do was to become the servant of one who was stronger than anyone on earth. और फिर उसने सोचा और उसने बाद में ये डिसाइड किया कि सबसे अच्छी बात क्या होगी कि वो ऐसे किसी एनिमल का सर्वेंट बन जाए जो कि अर्थ में बाकी एनिमल से ज़्यादा स्ट्रांग है, ताकतवर है, ठीक है। And he set out to find such a master. और फिर वो ऐसे एक मास्टर को ढूँढने के लिए निकल पड़ा। He walked and he walked and he met a kinsman of his, ठीक है। और वो चलता गया, चलता गया, चलता गया और फिर उसको एक, अ, अप, मतलब किंसमैन यहाँ पर क्या मतलब होता है, उस, उसी का कोई रिलेटिव मिला, जैसे जिस फैमिली को वो बिलोंग करता है उसी ही फैमिली का कुछ रिलेटिव मिला। मैंने आपके, आपको पहले, uh, in the beginning of this video I have told you the relatives of the dog family, ठीक है। तो वो मैंने आपको पहले बता दिया। तो किंसमैन मीन्स रिलेटिव। अब उसका रिलेटिव कौन है? एक बड़ा wolf, a big wolf who was as strong as he was fierce. तो फियर्स मीन जितना ज़्यादा वो फ्राइटनिंग था, जितना ज़्यादा वो वायलेंट था वो वुल्फ, वो उतना ही ज़्यादा बड़ा भी था, उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी था, ठीक है। तो उसको सबसे पहले कौन मिलता है? सबसे पहले उसको एक वुल्फ मिलता है, ये इसको नंबर वन पे मिलता है, ठीक है। Where are you going dog, the wolf asked. अब वो वुल्फ पूछता है उस डॉग से कि तुम कहाँ जा रहे हो? I am looking for someone to take up service with. तो यहाँ पे टेक अप सर्विस विथ क्या मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है टू एक्सेप्ट सर्विस, है ना। ये एक फ्रेजल वर्ब है, यहाँ पे दिया हुआ है to become the servant of. तो किसी हम एनिमल का सर्वेंट बन जाते हैं तो उसके लिए हम फ्रेजल वर्ब यूज़ कर सकते हैं to take up service with, ठीक है। उसका सर्विस, उसका सर्वेंट बन जाना, एक्सेप्ट कर लेना। Would you like to be my master wolf. तो उसको पूछता है, वो उसको बोलता है कि भाई मैं ऐसा कुछ ढूंढ, ऐसे किसी को ढूंढ रहा हूँ जिसका, जिसका मैं सर्वेंट बन जाऊँ, और क्या तुम मेरा मास्टर बनना चाहोगे वुल्फ? तो अब वुल्फ रिप्लाई करता है, I don't see Why not, the wolf said. वो वुल्फ बोलते हैं कि भाई मेरे पास मना करने के लिए तो कोई रीज़न नहीं है, ठीक है मैं तुम्हारा मास्टर बन जाऊंगा। The two of them went on together. ठीक है, when he agreed to be the master of the dog, तो वो दोनों के दोनों साथ साथ चल पड़ते हैं। They walked and they walked and all of a sudden the wolf lifted his nose. ठीक है, तो वो दोनों साथ साथ चलते जाते हैं, काफ़ी दूर चलते चलते जाते हैं। फिर सडनली क्या होता है, the wolf lifted his nose. तो वो अपना लेफ्ट नोज, नोज लिफ्ट क्यों करता है? ताकि वो कुछ सूंघ सके। ठीक है, यहाँ पे स्निफ लिखा हुआ है, स्निफ मीन्स टू स्मेल। तो वो कुछ सूंघ रहा था। Darted quickly off the path and into the bushes and crept deeper into the forest. तो वो वहाँ पे सडनली वो मूव कर जाता है। Darted means to move suddenly और क्विकली। तो वो वहाँ से उस रास्ते से फटाफट वहाँ से हट जाता है। ठीक है, एंड इनटू द बुशेस, पीछे झाड़ियों में, अंदर झाड़ियों में जाके छुप जाता है। And crept deeper in the forest. ठीक है, क्रेप्ट डीपर ये एक ईडियम है। ठीक है, ये जो क्रेप्ट डीपर है ये एक ईडियम है जिसका मतलब होता है to enter some, some place very secretively, है ना, स्टेल्थली, वो चुपके से किसी जगह में अंदर घुस गया, उस फॉरेस्ट के अंदर घुस गया। The dog was much surprised. अब डॉग को बड़ा आश्चर्य होता है क्योंकि उसने, अ, वुल्फ को अपना मास्टर क्यों बनाया, क्योंकि उसको लगा वुल्फ स्ट्रॉन्गर है। ठीक है, अब उसको बड़ा स-, अ, सरप्राइज हुआ डॉग को ये देख के कि वुल्फ किसी से डर के अंदर छुप रहा है। What's come over you master, he asked. तो वो पूछ रहा है डॉग कि भाई ऐसा क्या हो गया है, Wha-, what has frightened you so, तुम इतना अचानक इतना डर क्यों गए हो। फ्राइटेंड मीन्स डर जाना। Can't you see there's a bear out there and he might eat up both of us, you and me. तो वुल्फ रिप्लाई करता है कि तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा, वहाँ एक बियर है और वो बियर तुम्हें और मुझे हम दोनों को ही खा सकता है। Seeing that the bear was stronger than the wolf, the dog decided to take up service with him. अब जब इस डॉग ने देखा कि ये, अ, वुल्फ से ज़्यादा स्ट्रॉन्गर कौन है, वुल्फ से ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है बियर, तो सेकेंड उसको मिलता है बियर। वुल्फ से ज़्यादा स्ट्रॉन्गर हुआ बियर, तो डॉग को लगा कि भाई जब ये ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है तो मैं वुल्फ का, वुल्फ को अपना मास्टर क्यों बनाऊँ, मैं तो बियर को अपना मास्टर बनाऊंगा। तो बोलता है कि ठीक है मैं बियर को अपना मास्टर बना रहा हूँ। And he left the wolf and asked the bear to be his master. तो वो वुल्फ को छोड़ देता और फिर बियर के पास जाता और बोलता है कि तुम मेरे मास्टर बन जाओ। The bear agreed to this readily. Readily means quickly, ठीक है, विलिंगली, वो बहुत इजीली मान जाता है वो बियर, ठीक है। किस बात पे मान जाता है कि वो अब डॉग का मास्टर बनेगा। And said let us go and find a herd of cows. तो बियर बोलता है कि चलो ठीक है, अब हम दोनों चलते हैं और हम एक काउ का, गाय का झुंड ढूंढते हैं, ठीक है। I will kill a cow and then we can both eat our fill, ठीक है। अब वो बोलता है बियर कि मैं एक काउ को मारूंगा और फिर हम दोनों क्या करेंगे, ईट आर फिल। ये भी एक ईडियम है, ईट आर फिल, इसका मतलब होता है टू ईट एनफ, है ना, पूरा पेट भर के खा लेना। तो वो बोलते हैं कि मैं एक काऊ को मारूंगा, गाय को मारूंगा और फिर हम दोनों मिलके पेट भर के उसको खाएंगे। This is what the bear said to the dog. Okay, they walked on and soon saw herd of cows. तो वो दोनों चलते हैं साथ साथ और फिर उनको एक गाय की झुंड दिखाई, गायों की झुंड दिखती है, ठीक है। But just as they were about to come up to it, they were stopped by a terrible noise. तो जैसे ही वो अटैक करने वाले थे, उनको अचानक से एक बहुत डरावनी, टेरिबल मीन्स बहुत डरावनी आवाज़ सुनाई देती है। The cows were moving loudly and running in a panic in all direction. तो जैसे ही वो टेरिबल आवाज़ आती है, वो जितनी उस झुंड की गाय थी वो सारी ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लग जाती है और वो चारों तरफ हर दिशा में भागने लग जाती है, कैसे पैनिक होके डर के। The bear looked out from behind a tree and then he too ran hastily deeper into the forest. तो बियर ने क्या किया, एक पेड़ के पीछे, यहाँ पिक्चर में देख सकते हैं, एक पेड़ के पीछे छुप के उस बियर ने देखा और बियर के साथ डॉग भी है और ये पूरी हर्ड ऑफ काउ है, ठीक है। और वो बियर भी वहाँ से फिर जल्दी से भाग गया फॉरेस्ट के अंदर deep. Now why did I have to come here? तो वो वुल्फ बोलते हैं कि भाई अब हम, सॉरी डॉग बोलते हैं कि अब हम यहाँ पे क्यों आए हैं। Said he to the dog. वो बियर बोलता है कि भाई अब हम यहाँ क्यों आए हैं आपको पता है। It is the lion who rules the forest in this part. तो बोलता है कि यहाँ पे इस पार्ट ऑफ द जो फॉरेस्ट है यहाँ पे रूल किसका चलता है, लायन का चलता है। The lion, who is he? तो डॉग पूछता है कि भाई ये लायन है कौन? Don't you know he is the strongest beast on earth. तो फिर बियर रिप्लाई करता है कि तुम्हें पता नहीं है, लायन तो पूरे अर्थ में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट है। Well then I say goodbye to you bear, I want a master who is stronger than anyone on earth. तो वो बोलता है डॉग कि ठीक है, अब मैं तुम्हें भी गुड बाय करूँगा क्योंकि मुझे ऐसा मास्टर चाहिए जो बाकी सबसे इस पूरे अर्थ में बाकी सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गर हो। And off the dog went to ask the lion to be his master. और फिर वहाँ से वो डॉग निकल जाता है, किसके पास जाता है, लायन के पास, to be his master. Sorry.
तो थर्ड उसको कौन मिलता है? थर्ड उसको मिलता है lion. Okay, The lion agreed to this and the dog said with him, stayed with him and served him for a long, long time. फिर उसके बाद लायन भी मान जाता उसका मास्टर बनने के लिए। फिर डॉग कई लंबे टाइम तक उसके साथ रहता है और उसको बीइंग अ गुड सर्वेंट उसको काफ़ी टाइम तक उसको सर्व करता है। It was a good life and he had nothing to complain of. तो वो बहुत अच्छी लाइफ अपनी स्पेंड करता है लायन के साथ और उसको कोई कंप्लेन भी नहीं होती है करने के लिए। For there was no stronger beast in the forest than the lion, क्योंकि उस पूरे फॉरेस्ट में लायन से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कोई था ही नहीं। And no one dare touch the dog और offend him in any way. और लायन की प्रेजेंस में जब लायन उसका मास्टर था तो उस पूरे जंगल में कोई भी एनिमल इतनी हिम्मत नहीं करता था कि इस डॉग को ऑफेंड करे। ऑफेंड मतलब उसको अपसेट कर दे, ठीक है। But one day the two of them were walking side by side along a path that ran amid bare cliff when all of a sudden the lion stopped. ठीक है, अब यहाँ क्लिफ है, स्टीप हाई रॉक, ठीक है। तो वो एक दिन वो दोनों के दोनों साथ साथ वो चल रहे थे ऐसे रास्ते में जिनके जो जिसके चारों तरफ रॉक थी, ठीक है। When all of a sudden the lion stopped, फिर अचानक से क्या होता है, वो लायन रुक जाता है। He gave a great roar and struck the ground angrily with his paws, with paw with such force that a hole formed there. तो अचानक से वो लायन रुक जाता है, बहुत ज़ोर से दहाड़ता है और अप, और जो ग्राउंड थी, जो मिट्टी थी, वहाँ पे ज़ोर से अपने पंजों को मारता है, इतने ज़ोर से मारता है कि वहाँ पे एक होल हो जाता है उस फोर्स के कारण, ठीक है। Then he began to back away very quietly. फिर वो चुपचाप उस रास्ते से पीछे की तरफ पाँव अपने कर लेते हैं। What is it master, is anything wrong, asked the dog surprise. अब डॉग फिर से सरप्राइज होता है, वो पूछता है लायन को कि भाई क्या हो गया मास्टर, क्या कुछ गड़बड़ है, आप कैसे पीछे आ रहे हो। I smell a man coming this way. तो वो लायन बोलता है मुझे इस रास्ते में एक आदमी की आने की आवाज़ आ रही है। Asked the uh, lion, said the lion, we'd better run, uh, we'd better run for it or we'll be in trouble. तो वो लायन बोलता है कि हमें जल्दी से यहाँ से भाग जाना चाहिए, अदरवाइज क्या होगा, हम दोनों परेशानी में पड़ जाएंगे। Oh well, then I'll say goodbye to you lion, I want a master who is stronger than anyone on earth. तो वो बोलता है कि डॉग कि ठीक है, फिर अब मैं आपको भी गुड बाय करूँगा क्योंकि मुझे तो ऐसा मास्टर चाहिए था जो बाकी सबसे इस पूरे अर्थ में स्ट्रॉन्गर हो।
And off the dog went to join the man and he stayed with him and served him faithfully. फिर फाइनली वो डॉग किसके पास पहुंचता है? वो मैन के पास पहुंचता है और उसके साथ रहने लग जाता है और उसको बहुत फेथफुली उसका सर्वेंट बन के रहने लग जाता है। This happened long long ago, और ये बहुत लंबे टाइम पहले पुरानी बात है। But to this day the dog it's is man's most loyal servant and knows no other master. तो ये टाइम, ये जो इंसिडेंट है, ये बहुत लंबे टाइम की पुरानी बात है, बट उसके बाद से आज तक जो डॉग है वो मैन का मोस्ट लॉयल सर्वेंट बन के रह गया है और उसके बाद उसने कभी भी अपना मास्टर चेंज नहीं किया। ठीक है, तो हमने इस Chapter में क्या देखा? डॉग ने सबसे पहले वुल्फ को अपना मास्टर बनाया, फिर वो गया बियर के पास, उसके बाद वो गया लायन के पास, और फाइनली उसने किसको अपना मास्टर बनाया? मैन को अपना मास्टर बनाया। ठीक है, तो इसमें हमें क्या पता लगा? फाइनली वो क्या ढूंढ रहा था? वो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एनिमल, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट चीज़ ढूंढ रहा था जो अर्थ में सब, जो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट हो। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट उसको कौन मिला? मैन। बिकॉज वुल्फ बियर से डर रहा था, बियर लायन से डर रहा था, लायन मैन से डर रहा था, बट मैन किसी से भी नहीं डरा। ठीक है, तो फाइनली कौन बना मास्टर डॉग का? जैसे हमारे क्वेश्चन Chapter में नाम है, टाइटल है Chapter का, how the dog found himself a new master. तो ये हमने पूरा प्रोसेस देखा किस तरीके से उसने अपना मास्टर ढूंढा और फाइनली उसका मास्टर बना मैन। ठीक है, तो आई होप आपको ये Chapter अच्छे से समझ में आया होगा। अगर कुछ भी आपको नहीं समझ में आया है या फिर कुछ और नया आप देखना चाहते हैं तो please mention in the comment section and let me know what kind of videos and what chapter do you require, तो वो मैं आपको बता दूंगी। और इसमें आपको जो कुछ भी नहीं समझ में आया है you please mention in the comment section. Thanks for watching the video. Like, comment, share my channel, uh, press the bell icon to get the latest update और खूब खूब सारे अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव सबके साथ शेयर करना। Okay, bye bye everyone, take care, जय हिंद, जय भारत, कीप ग्रोइंग।